नमस्कार बहुत बहुत स्वागत है आपका न्यूजवल इंडिया मैं मैं हूँ आपके साथ प्रद्युमि शर्मा स्पेशल रिपोर्ट में कहानी एक ऐसी मा की जो सोशल मीडिया पर अपनी अवास का जादू चला कर इंडियन आइडल के मंच तक पहुँच गई लेकिन बेटे की ममता के आगे वो मायूस हो गई मुजफणगर की रहने वाली फरमानी ने ममता की साथ ने अपने सपनों को तर्द ही नहीं दी बेटे का उपरेशन कराने के लिए फरमानी ने इंडियन आइडल का मंच छोड़ दिया शो को बीच में छोड़कर लोटी फरमानी अब अपने बेटे के आपरेशन के बाद काफी खुश है मा की ममता जंग जोड़ देने वाली ये खास रिपोर्ट देखिए तुझे चाहा रब से भी ज़्यादा ये है फरमानी नास बहुती सुरीली अवास अगर हिमेश्रेशमिया या देश के और भी संगीतकारों तक ही अवास पहुच जाए तो इसे भी सफलता का प्लेटफॉम मिलना तै था अमीरों को तो हमेशा मौका मिलता है क्यों न अब गरीबों को आगे बढ़ाया जाए आखिर इन सब के अंदर भी बहुत से अर्मान चुपे हुए है हाला कि फरमानी नास को ये मौका मिला भी लेकिन मा की ममता के बीच नास मजबूर हो गई और उन्हें बीच में ही इंडियन आइडल छोड़ने का फैसला किया लेकिन उसने फिर भी हार नहीं मानी बेटे की जिंदगी के लिए उसकी जंग आज भी जारी है इंडियन आइडल के बारवा संसकरण में मुजफर नगर के एक मा भी शामिल हुई लेकिन बात जब ममता की होती है तो एक मात दुनिया की हर चीज इसके आगे पीचे छोड़ देती है ऐसा ही कुछ मुजफर नगर की फर्मानी नास के साथ हुआ इंडियन आइडल 2020 के आउडिशन राउंड में अपनी गायकी से शोशल मीडिया पर वैरल होने वाली फर्मानी नास को आप सभी ने सुना होगा लेकिन गायकी से तीनों जज बहुत ही प्रवावित हुए और तालिया बजा कर फर्मानी नास का उत्सहा बढ़ाया लेकिन आपको ये जानकर दुख होगा कि फर्मानी नास ने इंडियन आइडल को बीच में ही छोड़ दिया है फर्मानी नास ने अपने विक्तिगत कारणों से इंडियन आइडल का मंच बीच में ही छोड़ा और वज़ा है उनके दो साल का बेटा अपने दो साल के बेटे के ओपरेशन की वज़े से फर्मानी नास को ये प्रतियोगिता बीच में ही छोड़नी पड़ी इंडियन आडल के मंच तक पहुची एक मा यानि फर्मानी नाज ने बेटे की ममता में त्याग दिया इंडियन आडल का मंच उनके इसी दर्द को समझने के लिए न्यूजवल इंडिया की टीम ने फर्मानी नाज से उनके घर पर पहुच कर बात की अपनी सुरूली आवाज से और अपने मिठिये मधूर गीतों से लाखों दिलों पर राज करने वाली फर्मानी नाज इस वक्त हमारे साथ मुझूद हैं खास बातचीत करने के लिए उनसे बात करते हैं कैसे उनके लाइफ में संगर्स चल रहा है और कैसे वो इंडियन आडिय किस तरह का संगर्स रहा है उसके बावजूद भी मैं आगे बढ़ना मेने छोड़ा नहीं अपनी कला से में इंडियन आडियल के मज़ तक गई और अगले राउंड के लिए मुझ पर चांस भी था लेकिन बेटे के उपर आ गई ती तो मैं वापस आ गई और बेटे का उप हुस्पिटल के जो इसमाइल ट्रेन आनद हुस्पिटल के थरू मेरे बेटे का फिरी इलाज हुआ है बीजेपी सांसा डोक्टर संजी बालियान भी आफकी आवास पर पहुचे थे कुछ दिन पहले उन्होंने भी यहाँ पर आफको बेटे के इलाज का आश्वासन दिया थ मैंने फिर उनको बोल दिया था मंत्री जी साब को के आनद हुस्पिटल से फोन आया है मैं महा कराना चाहतू बेटे का उपरेशन तो बोल दिया था कि आप महा करा लो जो भी कोई खर्चा होगा मैं मुझे बताना लेकिन महा पे कोई खर्चा नहीं हुआ मेरे बच्चे की मैंने कदम उठाया इसी के लिए मैं गाना गाना शुरू किया था कि बच्चे का उपरेशन हो जा लेकिन उपर वाले की इतनी बहुत बड़ा करा मैं मुझे के मेरे बेटे का अच्छे से उपरेशन भी हो गया और मुझे काम्याबी भी बहुत मिली क्या सुसराल पक्स के ल बच्चे का अच्छे से इलाज कर पाई ये बताईए आप अपने बेटे के उपचार के लिए इंडियन आडियल के सो से वापस लोटी हैं तो क्या अब दोबारा जाने का आपकी चांस हैं या दोबारा महाँ तक पहुँचेंगी क्या तैयारी चल रही है जी मैं पूरी तै अगले राउंड में जरूर जाओंगे अपने इंडियन आडियल में दूसरी दूसरा नंबर पर आप रही हैं तो अब इस बार क्या लगता है कि आप क्यों सफलता मिल पाए गया नहीं क्या उम्मीद लगती है जी उम्मीद बहुत है और मैं कोशिश भी बहुत करूंगी कि अगले राउंड में मुझे सफलता मिले और मैं बहुत ज़्यादा कोशिश करूंगे अच्छे से अपनी कला को निभाने के लिए देखें ये थे हमारी साथ फरमानी नाज हैं जो इंडियन आडियल में नमबर दो पर रही हैं दूसरा इस्थानी नोंने फराप्त किया था और वहीं लगतार सोसल मीडिया पर अपनी मधूर गीतों की वज़े से चाही रहती हैं और लोगों को अपनी और अच्छी आवाज से मिठी आवाज से सुरूली आवाज से लोगों को अपनी और आकरसित करती रहती हैं जिसके चलते फरमानी नाज इंडियन आडियल तक मोची वहीं बेटे के उपचार के लिए फरमानी नाज इंडियन आडियल को छोड़कर वापस आ गई हैं और वहीं अब फरमानी का कहन प्रफनगर की रहने वाली है उनका दो साल का बेटा है जो बोल नहीं पाता फर्मानी नाज के बेटे का यूपी के मेरट शेहर के एक निजी अस्पताल में ऑपरेशन हुआ डॉक्टरों ने बताया कि फर्मानी नाज के बेटे के कंट में जन में से ही एक छेद है जिसका काफी समय तक इलाज चलता रहा फर्मानी नाज जब इंडियन आइडल के शो में पहुची उसी दोरान डॉक्टरों ने तुरंत ऑपरेशन के लिए कह दिया फिर क्या था एक मा की ममता उसे इंडियन आइडल को छोड़ अपने बेटे की ओर ले गई फर्मानी नाज सब कुछ छोड़ कर अपने बेटे के पास लोट गई दरसल जब इंडियन आइडल 2020 शुरू हुआ तो उसमें देश के कई हिस्सों से आई हुए एक से बढ़कर एक प्रतिभागी अपनी गायकी का लोहा मनवा रहे थे तो फर्मानी नाज ने भी उस वक्त अपनी अवास का लोहा दुनिया को मनवाया लेकिन बदकिस्मत से उन्हें इंडियन आइडल का ये मनच बीच में ही छोड़ना पड़ा इंडियन आइडल संगीत का एक ऐसा मनच है जहां आकर कभी भी किस्मत बदल जाती है हमने कई लोगों का भविश्य इंडियन आइडल से बनते हुए देखा है आज वे अपने जीवर में बहुत उचाई पर है इसलिए ऐसे मनच पर आने का मौका कोई छोड़ना नहीं चाता लेकिन मुझफवर नगर की फर्मानी नाजने मम्ता के सामने अपने सपनों को तरजीही नहीं दी स्पेशल रिपोर्ट में बस इतना ही आपको हमारी रिपोर्ट कैसी लेगी हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखे हैं वीडियो को शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें नमस्कार